हलो फ्रेंड आज के स्वीडियो में आपको बताने जारों की कैसे आप अपने Vivo i15C Android mobile phone में आप जो है Mono Audio Setting को आपने यूज कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह Mono Audio Setting जो है काम कैसे करती है आज की इस वीडियो में आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आप यह वीडियो का हमें स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में setting page ओपन करना है ठीक है setting page को ओपन कर लीजिए अपने mobile phone में आपको नीचे आना है यह पर आपको यह option बिलेगा shortcut and accessibility इसे आपको select करना है इसके अगले page में आपको नीचे आना है यह आपको यह option मिल जाएगा यह audio का option मिल जाएगा इसके सामने बटन को on कर ले ना है ठीक है तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज दिखाने वाला हूँ, यहाँ पर चीज क्या मतलब मेरे पास यह earphones है, मेरे mobile phone के, यह देखें, wire वाले earphone है, इस पर earphone पर ध्यान से देखें, यह पर L और R लिखा हुआ है, तो यह L और R जो होता है, यह left और right होता है, हमारे earphone का, ठीक है, आपके earphone पर अगर नहीं लिखा है, तो कोई बात नहीं वह तब भी काम करता है, ठीक है, आपके पास कोई से भी earphone है, चाहिए, Bluetooth वाले earphone है, आपके पास कोई भी wire वाला earphone है, या कोई भी headphone है, सब में यह setting काम करती है, mono audio, ठीक है, होता क्या है कि आप अपने earphones की audio को balance कर स उसमें आपको आवाज सुनाई देगी, लेकिन आपका जो R वाला earphone होगा, उसमें आपके आवाज बिलकुली कम हो जाएगी, ठीक है, इसी तरह के से आप इस pointer को right में कर देंगे, तो इससे क्या होगा, आपका right वाले earphone में आपको आवाज सुनाई देगी, और left वाले earphone मे कहीं पर भी आप रख सकते हैं और आपको earphones में different आपको आवाज एक में कम और एक में जादा सुनाई देगी, मतलब एक में normal और एक में कम सुनाई देगी, ठीक है, तो इससे आपने earphones की audio को balance कर सकते हैं